पहला प्रस्ट लेते हैं, who defined literature as the humanization of the whole world, पूरे संसार का मानवी करण literature को किस ने कहा है, तो चोसर ने, प्लैटो ने, गोईते ने या शेक्सपिर ने तो उसका सहुत्र है, गोईते ने, विच इस दा ओल्डेस्ट एंग्लो सेक्शन बिब्लीकल पोयम, Exodus, Daniel, Genesis या Christ, एंग्लो ओल्डेस्ट, सबसे पुरानी बिब्लीकल पोयम कोंची है, Exodus है, नेक्स लेते हैं, विच इस दा अर्लिएस्ट पोयम इन आर लिटरेचर, सबसे पहनी लिख्यू ही पोयम जिसको कहेंगे वो कौन सी है, विचित, दियोर, बियो वुल्फ या दा सी फेरर, तो इसका सही उत्र है, बियो वुल्फ, बियो वुल्फ is an epic collection of ballads, romance, history of the Anglo-Section period, बियो वुल्फ क्या है, एन एपिक है, एपिक पोयम है ये, नेक्स लेते हैं, बियो वुल्फ वोज कमपोज इन नोर्थम ब परिया में लिखी हुई, कमपोज की गई है, कब की गई है, early 6th century, end of the 4th century, end of the 7th century, beginning of the 3rd century, तो इसका सही उत्र है, end of the 7th century, तो आज के लिए इतना ही, thank you very much.